आज हम एक ऐसी नॉवल के बारे में जानेंगे जो ना सिर्फ सोसाइटी के लव के बारे में जो नैरो व्यूज़ हैं उन्हें चैलेंज करती है, बल्कि प्योर लव क्या होता है एंड वो एक इंसान को कैसे ट्रांसफॉर्म कर सकता है इस बारे में भी, and also about a relationship with God. The Forty Rules of Love एक बहुत ही ब्यूटीफुल हाईली स्पिरिटेड नॉवल है जो मैंने रिसेंटली पढ़ी एंड सीरियसली इसने काफ़ी चीज़ों के बारे में सोचने पर मजबूर किया। साथ ही it's like इसे पढ़ने के दौरान you can simply feel every thought, sentence and scene intensely. Hey guys, welcome to Academy of Knowledge. Video शुरू करने से पहले channel subscribe and bell icon press करना ना भूलें। So The Forty Rules of Love एक ऐसी नॉवल है जिसमें बताए गए लेसन्स काफ़ी बाउंड्रीज कवर करते हैं। The Forty Rules of Love 2009 में रिलीज्ड एक आउटस्टैंडिंग नॉवल है जिसे टर्किश राइटर Elif Shafak ने लिखा है, जो टर्की में ऑलरेडी फेमस हैं। एलिफ सोसाइटी से रिलेटेड काफ़ी इश्यूज़ पर बोलती एंड लिखती आई हैं। सो, इस नॉवल में मेंशन लेसन समझने से पहले नॉवल की स्टोरी जानना ज़रूरी है। तो एक ओवरव्यू ले लेते हैं कि ये एग्जैक्टली किस बारे में है। नॉवल की मेन कैरेक्टर का नाम एला है। साथ ही इसमें हम रूमी एंड उनके मेंटोर शम्स ऑफ तबरीज़ की लाइफ के बारे में जानते हैं। इसमें दो पैरेलल स्टोरीज चलती हैं, एक एला एंड अजीज़ की जो प्रेजेंट में है, दूसरी rumi and Shams की जो थर्टीन सेंचुरी में चल रही है। रूमी जो एक mystical scholar, poet and Shams जो एक सूफ़ी डरविश थे, जहाँ से उन दोनों की स्टोरी शुरू होती है। Basically that's my favourite part of the book. मैं हमेशा से ही रूमी की स्टोरी जानना चाहती थी एंड ट्रस्ट मी ये नॉवल रूमी की स्टोरी अच्छे से बयां करती है। साथ ही मैंने शम्स ऑफ तबरीज़ का नाम आज तक बस सुना था, उनके बारे में कभी कुछ नहीं जानती थी, but Forty Rules of Love पढ़ने के बाद शम्स ऑफ तबरीज़ के लिए मेरे दिल में जो रिस्पेक्ट आ चुकी है that I can not express in words. ये आपको बुक पढ़ने के बाद ही पता चलेगा कि मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ। Now back to the story. So who is Ella? Ella अपने फोर्टीज़ में है, जो एक अनहैप्पी मैरिड जूइश वुमेन है जिसके तीन बच्चे हैं। वो एक हाउसवाइफ है जो बिना किसी ड्रीम एंड पैशन के लाइफ जी रही होती है। एला लाइफ से सेटिस्फाइड नहीं होती। नॉवल का आधा पार्ट एला की स्टोरी के अराउंड रिवॉल्व करता है एंड आधा पार्ट अगेन जो मेरा पर्सनल फेवरेट है वो Shams of Tabriz and Rumi के बीच के deep and pure fraternal love के अराउंड घूमता है। Ella as a literary agent job शुरू करती है जिसके लिए उसे एक बुक रिव्यू करनी होती है। इसी तरह वो इस बुक के कांटेक्ट में आती है जो रूमी एंड शम्स के बारे में है।
जिसका नाम होता है स्वीट ब्लास्फेमी, जिसे अजीज़ ज़हारा नाम के ऑथर ने लिखा होता है। ये बुक दो मिस्टिक्स एंड उनके बीच के प्योर लव के बारे में होती है and the friends, family and enemies जिन्हें उन्होंने टच किया। एला शम्स की रूमी के लिए सर्च एंड उनका रूमी को एक committed mystic, passionate poet and advocate of love में ट्रांसफॉर्म करने में जो रोल होता है उससे मैस्मराइज्ड हो जाती है। एला शम्स के लेसन्स एंड रूल्स से भी काफ़ी टच्ड फील करती है, जो एंशियंट philosophy के इंसाइट्स ऑफर करते हैं, जो रिलीजन एंड लोगों को यूनाइट करने एंड लव जो सभी लोगों में प्रेजेंट होता है इन पर बेस्ड होती है। जैसे जैसे एला बुक पढ़ती जाती है वैसे वैसे वो बुक के कैरेक्टर्स के एक्सपीरियंस किए गए लव के कंपैरेटिवली अपनी पैशनलेस मैरिड लाइफ में लैक ऑफ लव से अवेयर होने लगती है एंड उसे रियलाइज़ होने लगता है कि वो खुश नहीं है। साथ ही एला बुक के ऑथर के लव को डिस्क्राइब करने के तरीके से काफ़ी इम्प्रेस होती है। बुक में शम्स जो लेसन्स बताते हैं वो एला को काफ़ी इंस्पायर करते हैं। तो अब बात करते हैं शम्स एंड रूमी की स्टोरी के बारे में। स्वीट ब्लास्फेमी की स्टोरी शम्स ऑफ तबरीज़ के विजन से शुरू होती है, जिसमें उन्हें अपनी मौत के कुछ फ्लैशेस दिखाई देते हैं, जिनमें उन्हें अपने साथ एक और इंसान दिखता है जिसे शम्स को ढूंढना है। एक ऐसा कंपेनियन जिसे वो मेंटोर कर सके एंड जिसके साथ अपना विजडम शेयर कर सके। शम्स जानते हैं कि उन्हें बहुत कुछ सीखने एंड उस शख्स के जिसे वो ढूंढ रहे हैं इस्लाम एंड लव के बारे में न्यू आइडियाज़ जानने के लिए शम्स का उनसे मिलना ज़रूरी है। शम्स नहीं जानते कि उनका ये कंपेनियन कौन है। इसी तरह अपने कंपेनियन की तलाश में शम्स निकल पड़ते हैं एंड फाइनली कई महीनों के बाद कोन्या पहुंचते हैं, जहां रूमी से मिलते हैं। रूमी एक फेमस इस्लामिक स्कॉलर होते हैं जिनके सरमन्स काफ़ी लोग सुनते हैं एंड रूमी कोन्या में काफ़ी फेमस भी होते हैं। जब रूमी शम्स को पहली बार देखते हैं तो वो समझ जाते हैं कि यही वो कंपेनियन है जिसका रूमी भी काफ़ी वक्त से इंतज़ार कर रहे थे और अब रूमी एंड शम्स साथ में काफ़ी वक्त बिताने लगते हैं। शम्स रूमी को बहुत कुछ सिखाते हैं, उन्हें काफ़ी नॉलेज देते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली रूमी के फॉलोअर्स एंड फैमिली, स्पेशली उनका सबसे छोटा बेटा अलादीन, रूमी का शम्स के साथ रहना बर्दाश्त नहीं कर पाते। वो सभी शम्स को पसंद नहीं करते। शम्स को बैगर से ज़्यादा नहीं समझते क्योंकि वो एक सूफ़ी होते हैं एंड थर्टीन सेंचुरी में सूफ़ीज़ को कोई रिस्पेक्ट नहीं दी जाती थी। उन्हें एक वॉन्डरर से ज़्यादा कुछ नहीं समझा जाता था। वेल, स्वीट ब्लास्फेमी पढ़ने के दौरान एला इस बुक के राइटर अजीज़ के बारे में जानने के लिए क्यूरियस हो जाती हैं, इसलिए वो उन्हें गूगल पर सर्च करती हैं। इवेंचुअली उन्हें खुद को इंट्रोड्यूस करते हुए अपनी लाइफ के कुछ ग्लिम्प्स शेयर करते हुए एक ईमेल भेजती है।
एंड ऐसे ही उन दोनों के बीच रोज़ बातें होने लगती हैं। वो हर दिन एक दूसरे को ईमेल भेजते हैं and as time passes Ella and Aziz romantically involve होने लगते हैं। एला अजीज़ की लव के बारे में ओपननेस एंड उनके लाइफ जीने के तरीके से काफ़ी इंस्पायर्ड फील करती है एंड अजीज़ से मिलने और उन्हें जानने के लिए और ज़्यादा क्यूरियस हो जाती है। उधर दूसरी तरफ स्वीट ब्लास्फेमी में शम्स के पॉजिटिव मैसेजेस शेयर करने एंड लोगों को एजुकेट करने के बावजूद उनकी रूमी के साथ जो बॉन्डिंग होती है उसे देख रूमी के छोटे बेटे अलादीन बिल्कुल खुश नहीं होते एंड अलादीन की शम्स के लिए नफ़रत हर दिन बढ़ती जाती है। फाइनली वो अपने फ्रेंड्स के साथ मिलकर शम्स को मारने का प्लान बनाता है। शम्स की वार्निंग कि उनकी मौत रूमी को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देगी, इसके बावजूद अलादीन नफ़रत में इतना अंधा हो चुका होता है कि वो फाइनली शम्स को मार देता है। एंड ऐसे ही वो सपना जो शम्स ने स्टार्टिंग में देखा था कि वो एक वेल में पड़े हुए हैं एंड एक शख्स है जो उनका नाम लेकर रो रहा है, एग्जैक्ट वही सपना सच हो जाता है। After the loss of his companion, आज हम जिस रूमी को जानते हैं उन इवेंट्स ने उन्हें वो बनाया। शम्स की मौत के बाद रूमी बिल्कुल बदल गए थे। ये शम्स ही थे जिनकी एब्सेंस ने रूमी को पोइट्री लिखने के लिए इंस्पायर किया एंड उनके दिल से शब्द निकलते गए एंड रूमी लिखते गए। इसीलिए उनकी पोइट्री इतनी डीप है जिसे ज़्यादा लोग नहीं समझ पाते। It is full of love and sadness and pain. वहीं दूसरी तरफ Ella is expecting love and loss of her own. उसे एंड अजीज़ को एक दूसरे से प्यार हो जाता है एंड वो ये सब अपने हस्बैंड को बता देती है। जब एला अजीज़ से मिलती है वो उनसे उनके साथ हॉलैंड जाने के लिए बोलती है एंड यहीं पर अजीज़ ब्रेक्स द न्यूज़ कि उन्हें टर्मिनल कैंसर है एंड उनके पास जीने के लिए बस सोलह महीने बचे हैं, इसलिए शायद एला को इतना बड़ा डिसीजन लेने से पहले सोचना चाहिए। फिर वो दोनों कुछ वक्त के लिए सेपरेट हो जाते हैं। एला वापस घर आ जाती है, बट एक दिन अचानक से डिनर सेट करने के दौरान उसे सडनली कुछ रियलाइज़ होता है एंड वो अपने बैग्स पैक करती है और अजीज़ के पास चली जाती है। जिसके बाद अजीज़ एंड एला साथ में एक साल वर्ल्ड एक्सप्लोर करते हैं और एंड में कोन्या आ जाते हैं जहां उन्होंने अपनी बुक लिखी थी। अजीज़ शम्स से काफ़ी इंस्पायर्ड थे, इसीलिए वो कोन्या में अपना आखिरी वक्त बिताना चाहते थे। ऐसे ही अजीज़ मर जाते हैं, जिसके बाद एला उनका फ्यूनरल जैसे कि अजीज़ की लास्ट विश थी उसी अकॉर्डिंग ऑर्गेनाइज कराती है। एंड एला अजीज़ की ही तरह आगे की ज़िंदगी जीने का डिसीजन लेती है, fully in the moment, and Holland move होने का प्लान करती है to see where life will take her. And यहीं नॉवल ख़त्म हो जाती है।
अब बात करते हैं उन लेसन्स की जो नॉवल में शम्स ने बताए हैं। He tells us numerous valuable lessons that can help us lead a happy life and setting ideal goals in life. As a mediator, ये नॉवल हमें इस मटीरियलिस्टिक सोसाइटी से कैसे डील कर सकते हैं इसके लिए गाइड करती है। Number one, defend your wholeness. ये बुक उन लिमिटेशंस को पॉइंट आउट करती है जो एक इंसान चैलेंजिंग सिचुएशंस होने पर खुद सेट करता है। साथ ही हमें दूसरों के ओपिनियंस एंड फेल होने के डर से फ्री होने के लिए गाइड करती है। Just follow your inner voice and do what satisfies you, not others, because convincing others is impossible. You care too much about what other people think, but you know what? Because you are so desperate to win the approval of others, you will never get rid of their criticism, no matter how hard you try. Second, love can transform you. This is one of the favorite lessons of Forty Rules of Love, that love can transform a person into a beautiful soul. हम में से ज़्यादा लोग लव की ट्रू पावर नहीं जानते। We have seen love as narrow stance. Everyone tastes the taste of love in many different ways. True love हमें खुद में चेंजेस लाने की ऐसी पावर देता है जो हमने कभी नहीं सोची होती। True love ultimately acceptance level बढ़ा देता है एंड ऐसे ही इंसान ट्रांसफॉर्म होने लगता है एंड ये ट्रांसफॉर्मेशन लाइफ में और ज़्यादा पॉजिटिव आउटलुक देता है। Every true love and friendship is a story of unexpected transformation. Third, don't die before your death. ये बुक एक और वाइटल लेसन देती है, that is never let yourself die before your death. इस लाइन के पीछे एक बहुत ही डीप मैसेज है। हमारा हम लाइफ कैसे जीते हैं इस पर कंप्लीट कंट्रोल होता है, बट हम इस लग्जरी को दूसरों को इम्प्रेस करने के पीछे इग्नोर कर देते हैं। गॉड ने हम सभी को एक गिफ्ट दिया है जो हमें ढूंढना होगा। अगर उसे डिस्कवर नहीं किया और सोसाइटी की बताई हुई बातों को हमेशा फॉलो करते रहे, then you will die before your death. Struggle for your burning desire, no matter how hard it is to get it, because that makes you feel alive. Don't go with the flow, be the flow. Fourth, never be impatient. The lovers of God never run out of patience, for they know that time is needed for the crescent moon to become full.
ये कोट हमें बताता है कि लाइफ में किसी भी चीज़ के लिए इम्पेशेंट होना नहीं चाहिए। It makes you short sighted and disbeliever. Patience हमें किसी काम में जो डिलेज हो रहे हैं उन्हें फ्रस्ट्रेट एंड अपसेट हुए बिना एक्सेप्ट एंड टॉलरेट करने की एबिलिटी देता है। ये सिर्फ पेशेंस ही होता है जो इमोशंस को स्मार्टली मैनेज करने में हेल्प करता है और उसे आसान बना देता है। पेशेंस एक साइन है कि आपको गॉड के प्लान्स में बिलीव है। Believe that one day you will see the dawn. Fifth, idolatry blurs your vision. ये नॉवल एक और इंपॉर्टेंट लेसन देती है कि उन आइडल्स को जो हम खुद बनाते हैं, लाइक कोई भी बिलीफ या पर्सन और एनीथिंग जिससे भी हम खुद को बाउंड करते हैं, उन्हें अपोज करना। Never let somebody come between you and God, not any spiritual master, not any of your beliefs. कभी-कभी हमारे आइडियाज़ गलत भी होते हैं एंड अगर हम उन्हें फॉलो करते रहें तो शायद अपने रास्ते से भटक सकते हैं। Six, don't be so judgmental. हर सिचुएशन या इंसान के बारे में हमेशा जजमेंटल होना हमारी पर्सनैलिटी र्यून कर सकता है। लोग सोचते हैं हर इशू पर ओपिनियंस देना ज़रूरी है, but trust me, not everyone needs your thought और क्रिटिसिज्म। सबके अपने पर्सनल व्यूज़ एंड पाथ होते हैं। Seventh, learn to love yourself. If you want to change the way others treat you, you should first change the way you treat yourself. Unless you learn to love yourself fully and sincerely, there is no way you can be loved. This is one of the important lessons of the book. You have to love yourself before anyone else can love you. How is it possible for everyone to respect and love you when you don't respect and love yourself, right? अगर आप ऐसी थॉट्स जो आपको अनवर्दी फील कराती हैं उन्हें एक्सेप्ट कर लेते हो, तब आपको दूसरों को ब्लेम करने का कि वो रिस्पेक्ट नहीं दे रहे हैं कोई राइट नहीं है, क्योंकि आप खुद को ही पहले इनफ रिस्पेक्ट नहीं दे रहे थे तो दूसरा इंसान क्यों देगा। Just be loyal to yourself and अपने सारे फ्लॉज एंड ट्रेट्स को एक्सेप्ट करना सीखना होगा। ऐसा करना चैलेंजिंग लग सकता है, but it is important to value yourself. Eighth, always welcome changes. Usually life में चेंजेस एक्सेप्ट करना काफ़ी डिफ़िकल्ट लगता है, यह आसान नहीं होता, but without changes you can't know which side is better for you. Life में होने वाले चेंजेस से डरना नहीं चाहिए। लेट योर सेल्फ नो कि कंफर्ट जोन में रह के ग्रोथ पॉसिबल नहीं है। So welcome even the smallest changes as they can add variety to your life.
Ninth, solitude takes you to another level. ये लेसन काफ़ी स्पेशल है। It's good to be social, but खुद को हमेशा लोगों से सराउंड करके रखना सही नहीं है। काफ़ी लोग सॉलिट्यूड से डरते हैं, जबकि एक यही होता है जो हमारा फेथफुल कंपेनियन होता है। सॉलिट्यूड लोनलीनेस की फीलिंग कम करता है। The person who guides you the most is yourself, and isolation takes you to a level where you can easily hear yourself. Loneliness and solitudes are two different things. When you are lonely, it's easy to delude yourself into believing that you are on the right path. Solitude is better for us, as it means being alone without feeling lonely. Tenth, pain upscales you. Pain is considered the most invasive experience. We all want to be loved without paying any cost for it. Pain perfect love के लिए कंपलसरी है। पेन दो सिग्निफिकेंट क्वालिटीज़ गिफ्ट करता है। ये इंसान को स्ट्रॉन्ग बनाता है and at the same time इंसान को सॉफ्ट बनाता है। It expands the inner parts. ऐसे ही हम दूसरों का पेन फील करना सीखते हैं। ये सिर्फ पेन ही होता है जो लव को प्योर एंड डीप बनाता है। Just as clay needs to go through intense heat to become strong, love can only be perfected in pain. 11. Both hell and heaven exist in this world. ये लेसन हेल एंड हेवन के बारे में जो मिसकंसेप्शंस हैं उन्हें क्लियर करता है। हमें लगता है हेवन एंड हेल हमारी इस दुनिया से अलग एक और दुनिया है जहाँ हम मरने के बाद पहुँचते हैं, बट ऐसा नहीं है। It is our doing, deeds जो प्रेजेंट मोमेंट को beautiful as heaven and horrible as hell बनाती हैं। ये पूरी तरह से हमारे एक्शंस पर डिपेंड करता है। Heaven and hell heart and mind की एक स्टेट होती है which we consciously or unconsciously choose to work in our daily lives. Quit worrying about hell or dreaming about heaven, as they are both present inside this very moment. 12th, people don't believe in unusual. लोगों का कंसेप्ट डिफरेंट बिलीफ्स पर बेस्ड होता है, which don't accept the unusual. Society ने एक यूजलेस रूल बना रखा है कि जो भी उनके अगेंस्ट जाएगा वो या तो पागल है या स्टूपिड। अब लोग ओवर एंड ओवर सेम चीज़ें सुनने एंड देखने के आदी हो चुके हैं एंड अगर कोई इंसान कुछ नया या डिफरेंट करने की कोशिश करता है तो सोसाइटी उसे एक ड्रीम या इमेजिनेशन की तरह मानती है एंड उसे पागल बोल देती है, जस्ट बिकॉज वो इंसान कुछ अलग कर रहा है। It's weird, right? And काफ़ी लोग खुद को बॉक्स ऑफ रेस्ट्रिक्शन में बंद कर चुके हैं एंड शायद इससे बाहर भी नहीं आना चाहते। Finally, I understood that whenever people heard something unusual, they called it a dream.
Thirteen, criticism means you are on the right path. काफ़ी लोग अपने काफ़ी ड्रीम्स दूसरों के क्रिटिसिज्म से डर के छोड़ देते हैं और अपनी लाइफ मिजरेबल बना लेते हैं। बट ये लेसन जो इस नावल में बताया गया है, इसके अकॉर्डिंग हमें लोगों से डरना नहीं चाहिए और उन्हें जो बोलना है, समझना है, करने देना चाहिए, क्योंकि ये एक सिग्नल है कि you are doing right and वो लोग ये बहुत जल्दी समझ जाएंगे। Be thankful for every thorn that others might throw at you. It's a sign that you will soon be showered in the roses. 14. Words and deeds always count. The words that come out of your mouth do not vanish but are perpetually stored in infinite spaces and they will come back to us in due time. हमें अपने वर्ड्स एंड एक्शंस लाइटली नहीं लेने चाहिए। हमारे सारे एक्शंस, डीड्स, चाहे कितनी ही बड़ी या छोटी, अच्छी या बुरी क्यों ना हो, सब काउंट होती हैं एंड घूम फिर कर एक पॉइंट पर वापस ज़रूर आती हैं। सो हर एक्शन सोच समझ कर लेना चाहिए। Our thoughts, deeds and words return to us sooner or later with astounding accuracy. Well, this is the end of the video. Of course book में और भी बहुत कुछ है जो मैं वीडियो में नहीं बता सकती। ये बस कुछ लेसन्स थे जो आई थिंक वर्थ नोइंग है। बाकी आई वुड से अगर आप डिटेल में और चीज़ें and most importantly Rumi and Shams के बारे में जानना चाहते हैं, then go for this book. It's full of philosophy, spiritual knowledge, love, pain and sadness. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। बाकी चैनल subscribe करना एंड फ्यूचर में आने वाली वीडियो से अपडेट रहने के लिए बेल आइकन प्रेस करना भी ना भूलें। Thank you so much for watching.